हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी अच्छे और हेल्दी होंगे। और मुझे आपके कमेंट्स मिल रहे हैं व्हाट्सएप पर कि मैम आपकी डाइट चार्ट से हमारा वेट जो है टूटना शुरू हो गया है। किसी ने वन के जी, टू के जी वेट निकाल भी दिया है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बट आपके यूट्यूब पर मुझे कमेंट्स और लाइक्स बहुत कम मिल रहे हैं। आ, मुझे भी आपसे एनर्जी मिल रही है। आ, आप मेरे यूट्यूब चैनल को जो रवि रूहानी के नाम से है उसको उस पर आप ज़रूर कमेंट्स करें और लाइक करें और मुझे वहाँ से एनर्जी मिलेगी। मैं और ज़्यादा आपके साथ इस तरह का और काम करूँगी जुड़कर। आ, तो हम आ जाते हैं आज के डाइट चार्ट पर। आज हमारा फिफ्थ डे है, फ्राइडे। आराम से ध्यान से सुनना कि हमने क्या खाना है। रोज़ हम डेली बदल बदल कर चीज़ें ले रहे हैं, तो आज भी हमारी चेंज ही डाइट होगी। क्या? सबसे पहली ड्रिंक, कौन सी ड्रिंक है ये? मेथी दाना, जो कढ़ी में डलता है, जो कढ़ी में मेथी दाना डलता है वो यूज़ करना है आज हमने फर्स्ट ड्रिंक में। फैट कटर का काम करेगा और बॉडी के अंदर किसी तरह की दर्दें हैं, पेन है, कोई बाईवादी जिसको हम बोलते हैं, उस तरह की कोई प्रॉब्लम है, ये उसको भी ठीक करेगा। तो हमने एक चम्मच मेथी दाना रात को भिगो देना है, सुबह तक वो फूल जाएगा। एक कप या फिर आ, पौना गिलास पानी में। तो आपने क्या करना, उसको छान कर आराम से अपनी बालकनी में बैठना है और ताज़ी हवा लेते हुए, चुस्की मारते हुए आराम से धीरे धीरे बड़े प्यार से उसको पीना है और फील भी करना है कि आपका जो है ये फैट कम करेगा, बॉडी के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं, पेन्स वगैरह वो आपको होती हैं वो ठीक करेगा और आप जल्दी से फिट हो जाएंगे, क्योंकि फीलिंग का बहुत असर पड़ता है हमारी बॉडी के ऊपर। अगर आप इस तरह से नहीं लेना चाहते तो इसका सेकंड ऑप्शन है, आपने पौना गिलास पानी में एक पूरा चम्मच भरकर मेथी दाने का डालना है और उसको बॉइल्ड करना है। ज़्यादा बॉइल्ड नहीं करना, सिर्फ दो या तीन उबाले ही देने हैं आपको। गैस बंद करके उसको सुंदर से कप में छानना है और आराम से बैठकर अपने डाइनिंग टेबल पर आराम से बैठकर सिप सिप लेते हुए, फील करते हुए पीना है। तो ये तो थी आपकी फर्स्ट ड्रिंक, जिससे आपका फैट भी कम होगा और बॉडी में किसी तरह की कोई पेन वगैरह है वो भी आपकी ठीक हो जाएंगी। आप एक्टिव और एनर्जेटिक फील करेंगे। अब आ जाओ आप ब्रेकफास्ट में। तो हम सीधा ब्रेकफास्ट में आती हैं। ब्रेकफास्ट में आज आपको वेज सैंडविच मिलने वाला है, जो आपने टेस्टी सा बनाकर मज़े लेते हुए खाना है। आपको सिर्फ टू स्लाइस मल्टीग्रेन आटे की ब्रेड लेनी है, टू स्लाइस। उसके बीच में आपको क्या डालना है? उसके बीच में आपको खीरा डालना है, उसके बीच में आपको बीज निकाल कर टमाटर डालने हैं, उसके बीच में आपको हरी मिर्च भी डाल सकते हो बारीक बारीक काट कर, उसके बीच में हरा धनिया भी डाल सकते हो, अगर आप प्याज खाते हैं, ऑनियन खाते हैं, तो उसकी स्लाइस पतली सी बनाकर वो भी डाल सकते हो। और पनीर, पनीर आपने पतली सी स्लाइस चौकोर काट कर, जितना ब्रेड होता है उतनी ही उसी शेप में काटनी है और उसके बीच में रखकर उसको आपने बनाकर तैयार कर लेना है। आप उसको सिंपल ऐसे ही खा सकते हैं, कच्चा भी। अगर आपको कच्चा नहीं खाना है, कुछ चटपटा सा कुरकुरा सा बनाकर खाना है, तो आप उसको तवे पर सेक कर, रोस्ट करके आराम से थोड़ा सा बटर या देसी घी लगाकर उसको कुरकुरा करके भी खा सकती हैं। आप ग्रिल सैंडविच बनाकर भी इसको खा सकते हैं एक कप चाय के साथ। कम दूध की, कम मीठे की चाय के साथ आप इसको ले सकती हैं, लेकिन छोटी-छोटी बाइट्स में लेना है, आपको जल्दी-जल्दी नहीं खाना। फील करते हुए चबा चबा कर आराम से टाइम देते हुए उसको खाना है आपको, ठीक है। ये आपका ब्रेकफास्ट हो गया। आपने वेट कम करना है, फैट कम करना है, ये माइंड में आपको ज़रूर रखना है। अब आ जाओ आप सीधा किस पर, लंच पर। लंच में आपको क्या लेना है? लंच में आज आपको ओट्स मिलने वाले हैं। ओट्स आप प्लेन घर के भी ले सकते हैं। मान लो आपके पास घर में प्लेन पड़े हुए हैं ओट्स, तो आपने दो चम्मच ओट्स के लेने हैं और एक बाउल पानी का डालना है या फिर एक गिलास पानी का डालना है। उसके बीच में आपको आ, उसके बीच में आपको टमाटर भी डालना है और उसके बीच में प्याज भी डाल सकते हो, हरा धनिया भी डाल सकते हो, नमक, मिर्च, काली मिर्च वगैरह चटपटा सा बनाकर थोड़ी हींग भी डाल सकते हो। अगर आप लहसुन खाने के शौकीन हैं तो वो भी डाल सकते हो। आप उसके बीच में थोड़े से स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हो। उसको चटपटा सा बनाकर आपने एक बाउल भर कर खाना है। अगर आप मार्केट के लाना चाहते हैं मसाला ओट्स वगैरह तो वो भी ले सकते हैं। वैसे घर के ज़्यादा बढ़िया हैं प्लेन वाले, जो आप घर के प्लेन वाले होते हैं ना वो ज़्यादा हेल्दी रहते हैं। तो एक बाउल आज आपने ओट्स का खाना है और आपको ज़्यादा पतला नहीं लेना, थोड़ा ड्राई ही बना कर लेना है, थिक वाला लेना है आपको। उसके तीन चार घंटे तक आपको भूख नहीं लगने वाली। अब आ जाओ आप शाम को, बीच में अगर आपको भूख लगे नींबू पानी ले सकते हैं आप। इसके अलावा आप नारियल पानी ले सकते हैं। इसके अलावा आप आ, कोई हाफ गिलास जूस ले सकते हैं या फिर आप अनार खा सकते हैं। आज आपको फ्रूट्स में अनार मिला है। अब आ जाओ आप, आपको भूख लगी होगी तो शाम के टाइम आपने क्या लेना है? आपको आ, डाइट वाली नमकीन जो मुरमुरे और जिसमें चने डले हुए होते हैं, जिसमें मुरमुरा और चना मिला हुआ होता है, वो डाइट वाली नमकीन आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगी। वो आपने लेनी है एक बाउल, एक छोटा बाउल लेना है। उसके बीच में आपको आधा खीरा, टमाटर, प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च, ये सब डालना है और नींबू निचोड़ कर आराम से उसको शेक करके एक बाउल भरकर आपको छः सात बजे के करीब ले लेना है। उसके साथ आप अगर टी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ग्रीन टी ले सकते हैं, सिंपल खाना चाहते हैं सिंपल ले सकते हैं, ग्रीन चटनी भी डाल सकते हो, चटपटा सा बनाकर मज़ेदार सा, ताकि आपको अच्छा भी लगे खाने में। लेकिन खाना इसको धीरे धीरे है, पानी नहीं पीना इसके साथ। अब आप ये देखो कि आपने सुबह वेज सैंडविच भी ले लिया, ओट्स भी खा लिया आपने, फिर उसके बाद आपने फ्रूट भी खा लिया, फिर उसके बाद आपने चटपटी सी एक बाउल भर के डाइट वाली नमकीन भी ले ली, तो आपको अब भूख नहीं लगनी चाहिए। अब आपको रात को कुछ भी मिलने वाला नहीं है। रात को या तो आप एक गिलास गर्म पानी लेंगे, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं मैं नहीं रह सकता या रह सकती, मुझे कुछ तो लेना है, तो आपने पतला सा जिसको मलाई उतरा हुआ जो एक कप दूध होता है वो लेना है। उसके साथ दो डाइजेस्टिव बिस्किट लेने, वो भी रात को साढ़े सात या आठ बजे तक। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं खाना है। इसके बाद आपको वॉक पर जाना है, फोर्टी मिनट वॉक करनी है, फिर उसके बाद आपका जो है वो आज का कोर्स पूरा हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको छोटे-छोटे काम खुद उठना है, खुद करना है और थोड़ी सी फिज़िकल वर्कआउट कुछ भी आप यूट्यूब से देख सकते हैं। रवि रूहानी के यूट्यूब पर आपके बहुत सारे सर ने वीडियोस डाले हुए हैं, वो आप देख सकते हैं और मैंने एफबी पर भी अपने डाले हुए हैं, मेरी भी आप देख सकते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा आपको वर्कआउट भी करना है, क्योंकि वर्कआउट बहुत ज़रूरी है। वर्कआउट आपको थोड़ा करना है, थोड़े-थोड़े आपको घर पे काम करने हैं अपने और वॉक भी करनी है और इस डाइट चार्ट को फॉलो करना है और जल्दी से मुझे स्लिम होकर दिखाना है आपको। फिर आप व्हाट्सएप पर अपनी मुझे पिक्स भेजेंगे आफ्टर एंड बिफोर की। मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मेरे डाइट चार्ट से जल्दी स्लिम हो जाते हैं तो। Okay, bye bye, take care, positive रहें, खुश रहें, हेल्दी रहें।